हाय दोस्तों, Rajwant Singh mohali Property Gurukul में आपका बहुत बहुत स्वागत। और आज का टॉपिक दुनियादारी छोड़ के धार्मिक एंगल से, सामाजिक एंगल से, साई इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए, साई इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, कोई साधु ना भूखा जाए। कोई आप भगत जी जो बाणी लिखने वाले हैं वो परमात्मा कह रहे हैं कि मेरे को इतना दो कि मेरा गुजारा हो जाए, जिसमें मेरा कुटुंब जो परिवार है वो पल जाए, ज़्यादा नहीं, जिसमें कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, मेरे को भी पेट भर खाना मिल जाए और कोई साधु भी भूखा ना जाए। साधु भूखा जाने का मतलब ये है कि आपके घर में कोई गेस्ट आता है, कोई आपके को मिलने के लिए आता है, किसी काम के लिए आता है, कोई भी किसी तरीके से आ सकता है। गेस्ट भी ज़रूरी नहीं कि गेस्ट हमारा कोई रिश्तेदार ही हो, कोई दूसरी तरीके का भी गेस्ट आ सकता है, कोई आपके काम के लिए भी आ सकता है। यदि आप कहीं दफ्तर में मतलब कोई ऑफिसर लगे हुए हो या आपके तरीके से काम करते हो, जैसे मेरे पास भी लोग आते हैं मिलने के लिए, मेरे पास आते हैं, लोगों का काम लोगों को आता है, मिलने के लिए आते हैं। मैं कोशिश हमारी ये होती है कि उसको पानी चाय ये ज़रूर पिलाई जाए। और यदि आप चाय पानी से आगे किसी को खाना भी खिला सकते हो, पता नहीं कहाँ से चल के आया बंदा, तो ये सबसे बड़ी भक्ति है दोस्तों। ये फॉर्मेलिटी नहीं है। मैं ये बात मैंने मेरे बहुत ही परम मित्र कृष्ण कुमार जैन, यहाँ पर पंचकुला में रहते हैं, पहले बसी पठाना में होते थे, उनके खद्दर भंडार था उनके पास, हम जाते थे उनके घर, वो दोस्ती थी बच मतलब ये मैं आज से कम से कम चालीस साल पहले की बात कर रहा हूँ। तो जब उनके घर जाना तो उसने कभी नहीं कहा कि तुम चाय पियो, नहीं खाने का टाइम है तो खाना। वो कहता फॉर्मेलिटी कोई नहीं यार, तुम चाय पीनी है, चाहे सारा परिवार खाना खा खाना खा रहा है। यदि हम खाना खा के गए तो उसने पूछना है कि खाना खा के आए हो, यदि हम खाना खा के आए तो बताओ चाय पियोगे कोल्ड ड्रिंक लोगे, चाय के साथ कोल्ड ड्रिंक जो भी हमें करना। नहीं खाना खा के आए तो बेशक वो सो रहे हैं दोपहर को तीन बजे, तो उन्होंने जाके पूछना है कि आप मतलब कहाँ से आ रहे हैं भाई, यहाँ से आए, अच्छा खाने का बताओ यार, हम सच बोलते खाना खा नहीं खा के आए, तो वो खाना तुरंत बना के देते थे। वो कहते मैं किसी भगवान को नहीं मानता, जैन थे, जैन है, किसी को किसी भगवान को नहीं मानता, बस जो मेरे घर में आता है मैं मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं उसको भूखा ना जाने दूँ। दोस्तों ये आदत जो आपकी है, जो वीडियो देख रहे हैं, जो मेरी एज के हैं, जो मेरे से कम एज के हैं, जो शादीशुदा है, मैं उनको साथ ये बात बहुत ही मतलब मतलब जोर लगा के कहना चाहता हूँ, उनको उनके दिमाग में घुसेड़ना चाहता हूँ, भाई आपके घर में यदि ये प्रैक्टिस नहीं है तो आप आपका जो फ्यूचर है, जब आप बुढ़ापे में बुढ़ापे में जाओगे तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि आपके घर में आदत ही नहीं किसी को फालतू रोटी बनाने की। यदि फालतू रोटी आपके घर में बनती है, साधु संत के लिए बनती है, उसके लिए बनती है, तो बुढ़ापा भी आपके बच्चे आपको आपसे सीखेंगे, आपको वही रोटी देंगे। नहीं तो बड़े बड़े घरों के जो बुजुर्ग हैं, हमने मतलब वृद्ध आश्रम में देखा है उनको, वृद्ध आश्रम में इसीलिए देखा है कि उनके घर में किसी की सेवा करने की भावना नहीं है। दोस्तों ये पता नहीं वीडियो आपको किस किस तरीके से लगेगी, लेकिन मैंने ये ज़िंदगी में प्रैक्टिकल करके देखा है। मेरे घर पे कोई बंदा आता है, जितना मेरी कैपेसिटी है मैं उसके हिसाब से उसको चाय पानी देने की कोशिश करता हूँ। हाँ, कई बार होता है प्रॉब्लम आ जाती है, घर में भी कोई दिक्कत आ गई और आ गई, तो उसको कहीं बाहर ढाबे में भी खाना खिला दो, कोई नहीं बोलेगा आपको। घर में आपकी श्रद्धा हो, आप उसको नमक के साथ भी रोटी दे दोगे, चटनी के साथ भी रोटी दे दोगे, अचार के साथ भी रोटी दे दोगे, वो खा लेगा। लेकिन ये आदत डाल लो कि कोई भी बंदा आता है, फॉर्मेलिटी में ना पड़ो। फॉर्मेलिटी में पड़ के हम कहीं ना कहीं अपना ही नुकसान करते हैं, अपने बच्चों को ही गलत शिक्षा दे रहे हैं। तो हमने अपने बच्चों को गलत शिक्षा नहीं देनी, हम बच्चों के रोल मॉडल हैं। बच्चे हमें देखते हैं, यदि वो देखेंगे हमें कि हम किसी को गेस्ट को, किसी साधु को, किसी और आए गए को खाना खिला रहे हैं बिना किसी आ, उसके लालच के या बिना किसी मतलब के, मनोरथ के खाना खिला रहे हैं, तो वो देखेंगे कि इनमें जो भावना है सेल्फलेस भावना है। तो सेल्फलेस होना बहुत ज़रूरी है। ये आप करके देखना, सच पूछो मेरा तो रोम रोम खिल जाता है मेरे पास कोई बंदा आता है। ठीक है, आप इन दिनों में कई ये मेरी शायद मेरी बात से सहमत नहीं होंगे कि मैं फ़ोन नहीं उठा पाता, फ़ोन आते ही इतने ज़्यादा हैं, मेरा साठ सत्तर अस्सी फ़ोन डेली आते हैं, मैं सबके साथ नहीं कर सकता। लेकिन जो आदमी मेरे पास टाइम लेके आता है, टाइम लेके आ गया तो मैं उस कोशिश ये करता हूँ कि वो मेरे घर से भूखा ना जाए। मैं यही चाहता हूँ, मैं मतलब मत्था टेकने वाला नहीं, सिर्फ मैं यही चाहता हूँ कि यदि मेरे में ये गुण बरकरार रहा और यही गुण मैं अपने बच्चों में ट्रांसफॉर्म कर कर सका तो मेरी ज़िंदगी सफल हो जाएगी। तो दोस्तों ऊपर वाले से यदि आप मानते हो, कुदरत से यही मांगो कि हम किसी के काम आ सकें। यदि हम किसी के काम आ सके तो फिर वो साईं इतना दीजिए जितन जिसमें कुटुंब समाये वाली बात आपकी लागू हो जाएगी। वो ऊपर वाला ही अपने आप को आपको खुशहाल करता चला जाएगा। गुरुद्वारे में जाते हो, मंदिर में जाते हो, एक अरदास किया करो कि मैं आपके चरणों में ये अरदास कर रहा हूँ कि मेरे को किसी की मदद करने के काबिल बना दो। आप ही नहीं पल्ला मतलब खोल के बैठ जाए, फैला के बैठ जाना, हाथ फैला के बैठ जाना कि मेरे को ये दो, किसी की मदद कर सको। यदि आप ये मांगोगे, किसी की मदद करने के मदद करने की बात कहोगे, ऊपर वाले की कृपा हो गई, मदद करने करने के काबिल हो गए तो आप ऑटोमेटिकली खुशहाल हो ही जाओगे। दोस्तों आज के लिए इतना। मेरे को आ रही थी दिमाग में बात कि मैं कुछ सोशल भी बात करूं, कुछ जो स्पिरिचुअल बात है वो भी करूं आपके साथ। सो मैंने आज मन में था तो आपके साथ शेयर कर लिया। मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल सब्सक्राइब करना ना करना ये आपने देखना है। यदि आप चैनल सब्सक्राइब करोगे तो अच्छी अच्छी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। और कोई आपका सवाल हो आप कमेंट बॉक्स में भी आ सकते हो। दोस्तों मिलो जल्दी, मिलता हूँ जल्दी मैं नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें। Thank you very much.